में आप पढ़ा रही थी, बिहार में आकर आर्केस्ट्रा में क्यों नाच रही?
बिना परान के शरीर लाश बन जाला, बिना सुगंध के फूल घास बन जाला। कि धन लूटेला बर्दाश्त तो हो जाला, कि धन लूटेला बर्दाश्त तो हो जाला, लेकिन जेकर प्यार लूटेला नु ओकर तो सर्वनाश हो जाला।
आर्केस्ट्रा में आप डांस करती है तो कभी आपको कोई कोड़ा में बैठाने का कोशिश?
जिंदगी किसी की मोहताज नहीं होती, दोस्ती से बढ़कर कोई एहसास नहीं होती। ये तो ऊपर वाले का खूबसूरत आशीर्वाद है मुझ पर, ये तो ऊपर वाले का खूबसूरत आशीर्वाद है मुझ पर, वरना आज के इंटरव्यू में आपकी और हमारी मुलाकात नहीं होती।
आज एक रात का कितना ले? मुंबई से एक टीचर आकर बिहार में जो है आर्केस्ट्रा में डांस करती है। आइए हम बातचीत करेंगे इनसे, जानेंगे कि आखिर ऐसी क्या मजबूरी हो गई कि मुंबई में जो है बच्चों को पढ़ा रही थी और आज बिहार में आकर आर्केस्ट्रा में डांस कर रही है। क्या नाम है आपका?
Rani raj.
Rani raj जी, आपका वीडियो भी लगातार सोशल मीडिया पे वायरल होता है। मुंबई में आप पढ़ा रही थी, बिहार में आकर आर्केस्ट्रा में क्यों नाच रही है?
वो रानी त्रिपाठी थी और ये rani raj है, क्योंकि यहाँ पे मैं जब आई और यहाँ पे पब्लिक ने इतना प्यार दिया, यहीं के लोगों ने मुझे वो नाम दिया। और वो जो थी, जो एज अ टीचर का जॉब करती थी, वो मेरी एक पास्ट लाइफ थी, जिस लाइफ में मैं सिंपल लाइफ जिस तरह लोग जीते हैं वो लाइफ जी रही थी। और उसके मुकाबले ये लाइफ मेरी सबसे अलग लाइफ है, क्योंकि ये सोशल लाइफ है। और कहा जाए तो एक प्रोफेशनल डांसर हो चुकी हूँ यहाँ के तौर पे देखा जाए तो। तो ये लाइफ में और वो लाइफ में बहुत फ़र्क है। ऐसा मत बोले टीचर होकर आकर आर्केस्ट्रा में डांस कर रही हैं, अभी नहीं हूँ मैं।
अच्छा, किस सब्जेक्ट को आप पढ़ाती थी बच्चों को?
एसएसटी और कंप्यूटर।
एसएसटी और और यहाँ आकर जो है बायोलॉजी लोगों के सामने पढ़ा रही हैं।
कंप्यूटर। कोई बात नहीं, हो सकता है बायोलॉजी अगर पढ़ रहे हो, लेकिन उससे ज़्यादा तो ये लोग फिजिक्स मुझसे पढ़ रहे हैं, क्योंकि किस तरह केमिकल चेंजेस होते हैं हम लोग को देख के ही ये लोग को पता लगता है।
हाँ।
<laughs>
<laughs> तो देखिए, मुस्कुराता हुआ चेहरा इतना खूबसूरत दिखने में है, लेकिन बहुत सारी ऐसी मजबूरी हो गई परिवार में जिसके कारण जो है मुंबई से आकर बिहार में नाचने लगी। और भी बातें करेंगे। वायरल हुआ था गाना
सभी लोग के साथ होता है वैसे तो। अब तो वायरल होने के बाद मुझे लगता है चाहे कोई स्टार हो, सबके साथ वीडियोस बहुत अच्छे अच्छे जाते हैं। और लेकिन मेरे लाइफ का मुझे लगता है सबसे लक्कीएस्ट सॉन्ग है अ, raja ji ke korwe mejawan hokhe da, Golu Raja जी का सॉन्ग है।
हम्म।
और वो गाना मैं सोची नहीं थी कभी इतना आगे जाएगा मुझे लेकर। वही गाने का then है आज लोगों के बीच में मैं इतना जगह बना पाई हूँ उस गाने के चलते।
अच्छा, एक लाइन हमारे दर्शकों के लिए हो जाता।
कि आज ह पहिला मिलनवा, मिलले सजनी के सजनवा, हमार अंग अंग गुलाब नियन खिलल बा बदनवा, सुनी सुनी भगवान जन बिहान होखे दी, आज raja ji ke korwe mejawan hokhe da.
अच्छा, आर्केस्ट्रा में आप डांस करती है तो कभी आपको कोई कोड़ा में बैठाने का कोशिश किया?
नहीं, ऐसे कोशिश तो बहुत हुआ है लेकिन कभी मैं बैठी नहीं हूँ।
हम्म
ऐसे तो एज़ अ मैं एंटरटेनर हूँ और लोग एंजॉय करने के लिए बुलाते हैं 2-4 घंटे के लिए। तो कभी-कभार मिसबिहेविंग होता है हम लोग के साथ, लेकिन अब वायरल होने के बाद मेरे खुद बाउंसर लोग रहते हैं तो उतना कोई कर नहीं पाता है।
हम्म हम्म
लेकिन पहले के दौर में होते थे, लोग हाथ खींचते थे, हाथ पकड़ते थे, कितने लोग डांस साथ में करने के लिए लड़ जाते थे कि नहीं हम भी करेंगे, फिर ऑडियंस में और भी लोग आते फिर हम भी करेंगे।
हम्म।
पूरा स्टेज पे फिर लड़ाई चालू हो जाती थी। कितने बार गाली-गलौच हो जाती थी, कितने बार पैसे देने के लिए, फिर अलग-अलग चीज़।
हाँ पैसे भी लोग जो है यहाँ देते हैं, कभी मुंह में देंगे, कभी गलत जगह पे देते हैं।
हाँ, होता है लेकिन अब जो है कि अब नहीं होता क्योंकि लोग खुद हिचकिचाते हैं कि अगर मैं इनके साथ मिसबिहेविंग करूँगा तो शायद मेरा कोई वीडियो डाल देगा, कोई अपलोड कर देगा।
हम्म
और कुछ लोग जानबूझ के ऐसा करते हैं, तो मेरे बाउंसर उनको देख लेते हैं।
हम्म।
जी, अपने बाउंसर दो साथ ले जाती हूँ।
तो रानी राज अब बाउंसर लेके चलती है, मुंबई में जो है पढ़ाती थी और बिहार में आर्केस्ट्रा में डांस करके अब बाउंसर लेके चलती है और यहाँ जो है बच्चे जब परेशान करते हैं तो उन पे बाउंसर लोग टूट पड़ते हैं।
बस प्यार है, मैं वो प्यार मानती हूँ। मैं ऐसा कभी उस चीज़ को गलत नहीं मानी क्योंकि अकेली लड़की रहती हूँ और सडनली उतने लाखों की भीड़ में जाती हूँ और कभी-कभार रास्ता जाने के लिए कुछ लोग सेल्फी लेने के लिए कुछ लोग, प्यार है उनका और प्यार से ही वो लोग मेरे पास आते हैं।
हम्म हम्म।
ऐसा ज़रूरी नहीं कि कुछ मेरे साथ गलती करने के लिए। कभी-कभार वो प्यार मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने आप को कहाँ सेफ फील करूँगी, क्योंकि जब हम प्रोग्राम करते हैं एक साथ 10 गाना 15 गाना जब डांस करते हैं और सडनली हम लोग को अगर बोलते हैं कि आप लाइन से मतलब लोग खड़े हैं सेल्फी लेने के लिए, मैं कुछ ऐसे टाइम पे सोचती हूँ कि थोड़ी देर आराम कर लूँ उसके बाद सेल्फी, लेकिन नहीं, बस प्यार है उनका। कभी कभार हद से ज़्यादा प्यार भी अच्छा नहीं होता और हद से कम भी नहीं अच्छा होता, लेकिन उनका प्यार भी मेरे लिए सर्वश्रेष्ठ है क्योंकि वही लोग के चलते आज मैं यहाँ हूँ, रानी राज हूँ।
अच्छा हाँ, रानी राज है। अच्छा, रानी राज एक रात का कितना लेती है?
अभी मैं डांसिंग परफॉर्मेंस का मुझे लगता है 4 आवर्स का 35,000 लेती हूँ।
हाँ, मतलब चार घंटे का पैंतीस हजार।
जी। जी, प्यार है, प्यार से बुलाएंगी फ्री में आ जाऊंगी।
अच्छा <laughs> लेकिन इतना तो सरकारी जॉब वाला भी नहीं कमाता है।
हाँ। क्यों नहीं, ये मत कहिए। हम भी जानते हैं, हम भी बिहार में ही रहे हैं और मुंबई में इतने साल रहे हैं, तो ये मैं मानती हूँ हर सरकारी ऑफिसर करप्ट नहीं होते, लेकिन हाँ पैसा हर लाइन में है, ऐसा बात नहीं है।
हम्म हम्म। मुंबई में बड़ा पाव खाई और यहाँ आके लिट्टी चोखा खा रही हैं।
बस मेरे फ्रेंड लोग यही बोलकर हंसते भी है मुझ पे कि रानी यार तू पाव भाजी से सडनली लिट्टी चोखा पे कैसे चली गई, तुझे वो कैसे पसंद आ गया।
हम्म
मैं बोलती हूँ बस अपनी अपनी पसंद है, मेरे लिए वो अमृत लगता है क्योंकि देखिए हम लोग कभी बचपन से इतना शुद्ध खाना, इतना ताज़ा खाना कभी नहीं खाए।
हम्म।
हम लोग बचपन से इंस्टेंट फूड, कोई भी चीज़ जो आजकल जंक फूड्स चल रही हैं वो चीज़ के ज़्यादा चाहिए हैं और आजकल के लोगों के पास टाइम भी नहीं है उतना टाइम देकर बनाने का। और यहाँ पर सडनली मैं आई, वो आग पर भून कर, वो जो उपले होते हैं उसके ऊपर आग से भुना हुआ वो चोखा, उसमें सरसों का तेल का ताज़ा प्याज सब्जी, फिर वो जो होता है क्या उसको लिट्टी, वो भी इतना अच्छा लगता है। तो यहाँ का मुझे कल्चर बहुत पसंद।
अच्छा rani raj का किसी पे दिल आया कि नहीं?
अभी तो फ़िलहाल नहीं है, क्योंकि अभी फोकस है मेरे करियर पे, मेरी फैमिली पे, क्योंकि अगर प्यार मोहब्बत करने लगूंगी तो शायद दोनों में से कोई एक चॉइस करना पड़ेगा, तो फैमिली या तो करियर। <laughs> तो इसीलिए अभी कोई ये डिसाइड नहीं है प्यार व्यार का। दिल टूट चुका है ना, इसीलिए अब भरोसा नहीं है।
अच्छा किसी हाँ। अच्छा दिल टूटा है आपका तो दिल टूटने वाले लोग जो देख रहे हैं उनके लिए एक शायरी हो जाए।
<laughs> आप लोग इतना प्यार देते हैं और हमारे इतने अच्छे रिपोर्टर हैं, तो आज आप लोग के लिए एक शायरी बोलना चाहूँगी कि ज़िंदगी किसी की मोहताज नहीं होती, ज़िंदगी किसी की मोहताज नहीं होती, दोस्ती से बढ़कर कोई एहसास नहीं होती। ये तो ऊपर वाले का खूबसूरत आशीर्वाद है मुझ पर, ये तो ऊपर वाले का खूबसूरत आशीर्वाद है मुझ पर, वरना आज के इंटरव्यू में आपकी और हमारी मुलाकात नहीं होती।
चलिए तो देखिए आज के इंटरव्यू में मुलाकात नहीं। अच्छा ये दिल तो टूटा तो आपने शायरी कर दिया, एक प्यार मोहब्बत के लिए जो लोग देख रहे हैं उनके लिए शायरी सुना दीजिए।
भोजपुरी में सुनाऊंगी आप लोग के लिए, जो आजकल मेरा ट्रेंड कर रहा है इंस्टाग्राम पे, कि बिना परान के शरीर लाश बन जाला, बिना परान के शरीर लाश बन जाला, बिना सुगंध के फूल घास बन जाला, कि धन लूटेला बर्दाश्त तो हो जाला, कि धन लूटेला बर्दाश्त तो हो जाला, लेकिन जेकर प्यार लूटेला नु ओकर तो सर्वनाश हो जाला।
हाँ भोजपुरी में सुनाइए। हाँ हाँ भोजपुरी में सुनाइए। हम्म। <laughs> इतना जितना खूबसूरत ये दिखने में है उतना ही खूबसूरत शायरी बोलती है। मैडम जो है टीचर बनी थी, टीचर बन के जो है मुंबई में बच्चों को पढ़ाती थी और आज जो है बिहार में आकर आर्केस्ट्रा में डांस कर रही है और एक रात का जो है पैंतीस हज़ार रुपये चार्ज करती है, चार घंटे प्रोग्राम करती है।
नहीं,
अगर आपको भी शादी ब्याह में बुलाना हो तो फ्री में भी आ जाएगी। जो बोल रहे चाहने वाले अगर होंगे तो हम फ्री में भी आ जाएंगे, नहीं तो पैंतीस हज़ार इनका चार्ज है। बाकी और भी बातें करेंगे, इनसे जानेंगे। अच्छा भोजपुरी में आप किनको पसंद करती हैं?
सभी लोगों को, क्योंकि एज अ आर्टिस्ट और वो जितने लोग आर्टर हैं मुझे सब लोग पसंद है, क्योंकि सब लोग से मुझे कुछ ना कुछ सीखने मिलता है।
हम्म।
और बखूबी मैं भोजपुरी को
खेसारी जी से क्या सीखी?
डांस सीखी हूँ, उनकी तरह एक सहनशीलता सीखी हूँ कि वो किस तरह शांत रहकर भी पब्लिक के दिल में जगह बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
जी।
पवन सिंह से क्या सीखी?
उनका वही अंदाज कि पावर ये से शुरू होला ये खत्म।
हाँ, अच्छा
<laughs> तो सब कुछ भरपूर के मुझे सब लोग से सीखने मिलता है, थोड़ा एटीट्यूड मिलता है, थोड़ा शांत स्वभाव मिलता है, थोड़ा प्यार मिलता है, तो मुझे सब चीज़।
अच्छा अरविंद सिंह अभियंता जी से क्या सीखी?
कॉन्फिडेंस लेना, बखूबी जो मन में आए बोलो, कॉन्फिडेंस के साथ बोलो, कभी डरो मत।
हाँ।
और अ, मैं एज अ डांसर हूँ, एज अ एंटरटेनर हूँ, तो हमेशा एंटरटेनमेंट बीच में लाऊं पब्लिक के। वो एक जो लोग करते हैं वो मत करो, हमेशा अलग अंदाज करो। तो ये मुझे और मुझे भोजपुरी को और चाहे बिहार को एक्सप्लोर करने में सबसे बड़ा हाथ उन्हीं का है। और आज भी मुझे लोग अभियंता रानी के नाम से पहचानते हैं और इंजीनियर की रानी बोलते हैं, बीकॉम वाली रानी बोलते हैं। तो पहला आप ही लोग को भी थैंक यू कि आप लोग मेरे बातों को।
अच्छा, अभियंता जी का कोई आपको शायरी याद हो या जो बात वो बोलते हैं स्टेज पे?
आ, मेरा उनके साथ अभी वायरल हो रहा था आ, बहुत अच्छा। उनके साथ जब मैं सैड सॉन्ग करती हूँ तो उसमें सडनली मैं जाती हूँ उनके पास रोते रोते और बोलती हूँ कि ए जान, ए जान, अब हमार शादी होखे जा रहल बा। तो व्यास जी बोलते हैं कि शादी तोर, अच्छा ये बताओ आदमी से आ कि भैंसा से। <laughs> तो सडनली हम बोलते हैं कि ए जान, आज से रउआ अपन देखी, हम अपन देखे। तो व्यास जी का बोलने का अंदाज ये है, अच्छा अब अपन अपन देखल जाई, उ दिनवा भुला गइलू जब हम तहार देखत रहनी, तू हमार देखत रहलू, मुँह हवा और कुछ ना।
<laughs>
<laughs>
तो देखिए ये प्यारी rani raj है जिनका वीडियो जो है लगातार वायरल होते रहता है। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं हमारे बातचीत के बारे में कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये मुंबई से आई बिहार में जो है डांस कर रही है, बच्चों को पढ़ाती थी। इसके बारे में आप लोग क्या सोचते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय बिहार।